दोस्तों नमस्कार, हम बॉजूद हैं, बरेली के मुक्चिकिस्ता लिकारी हैं, क्या नाव आपको भूप राम, मेरे दर्शक आपको देख रहे हैं, कल क्या जढ़ा था, जमार पिटाई सी हो रहे हैं, क्या आरोप लग रहे हैं, क्या था वो, नहीं वालो, इसके पता हो, बिवाद हुआ हैं, क्या देखे, भूप राम है, आरोप है कि यहां पर कल पैसे के लेन देन को लेके बिवाद हुआ था, और को नया नहीं है बिवाद, आए दिन ऐसा ही होता इस दफ्तर के अंदर, कभी विकलांग वोड के नाम पर पैसे, कभी जोला चाप, डाक्टर यह सरकार की छवी पर कहीं न कहीं लग रहा है पलीता, जिसकी विस्तरिक रिपोर्ट हम आपको दिखाने जा रहे हैं, हम आपको वो नजारे भी दिखाने जा रहे हैं, जिसे देखने के बाद आप खुद समझ जाएंगे, कि सीमो के कमरे को आलिसान टाइल से बनाए गया है, ऐ यहाँ पर कहीं मौत तो नहीं जूल रही, यानि कमरे के अंदर आलिसान एयर कंडीशन ठंडी हवा और गेट के बाहर निकलते ही जूलते हुए बिजली के तार, यहीं नहीं दफ्तर के अंदर जब घुसेंगे तो रठी उस सिंदली आपको याद दिलाएगी, शायद कहीं क तरह ठूस ठूस के पड़ी हुई है, लोही की अलमारियां, ऐसे ही नजारे इस दफ्तर के अंदर जगा जगा आपको देखने को मिलेंगे, और देखने के बाद आप खुछ समझ जाएंगे कि रख रखाओ कितना बेहतर है, इस चिकिस्टा विवाग के दफ्तर का, जिसने स स्वास्त की जिम्मेदारी, सेहत की जिम्मेदारी, आपको हेल्थ की जिम्मेदारी ले रखी है, ठेंगा पूरी जिम्मेदारी समाल रखी है, लाखों रुपए गवर्मेंट जिकिस्टा अदिकारियों के बेतन पर भी खर्च करती है, लेकिन अपने दफ्तर की सेहत कितनी स पड़ खाना सेहत का कितना ख्याल रखता होगा यह महिक्वा आपकी हमारी ला परवाई इस बात का गवाह इस बात का प्रतीक है कि जो दफ्तर अपने ही कैमपस को साफ सुत्रा नहीं रख पा रहा है हाईजीन की द्रस्ती से वह जंता की और हमारी और आपकी श्यात का कितना लगता होगा यही वो तफ्तर है जिसके लिखाओ मुख्च किस्सा अदिकारी बरेली और यहाँ पर गिरता हुए पेड़ है सैतूत का कब किस समय यह पेड़ जड़ से उखर चुका है जिसकी जड़ तक हम आपको लेके चल रहे हैं कभी भी यह पेड़ पूरी तरीके से बिल बिल्डिंग भी गिरेगी और यही पर खड़ी होती है सीमो साहब की गाड़ी अभी नहीं है साहब कहीं गए है जब आएंगे तब उनकी गाड़ी इसी बिल्डिंग के नीचे खड़ी होगी जिस पर पेड़ आफ़त बनके बिल्कु जोका हुआ है और कभी भी इसके झाल झाल